Hello magical minds dear, आज हम Q और R letter से स्टार्ट होने वाले कुछ टर्म्स जो हैं वो देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आ रहा है कोरम। कोरम डियर, आप कंपनी लॉ में जब मीटिंग्स हम पढ़ेंगे तो वहाँ पे काफ़ी जिक्र आएगा कोरम का। Quorum basically minimum number of members को बोलते हैं। मतलब कि मीटिंग आपको पता है एक अकेला अगर सदस्य खड़ा हो जाए, मेंबर खड़ा हो जाए तो उसको मीटिंग नहीं बोलते हैं। तो मीटिंग कब कहलाएगी, वो कितने लोग मीटिंग अगर लॉ के अकॉर्डिंग वैलिड माननी है तो कितने लोग मीटिंग में प्रेजेंट होने चाहिए, कितने मिनिमम लोगों की ज़रूरत है कि लॉ के अकॉर्डिंग मीटिंग को मीटिंग कहा जाए। इस चीज़ को मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स, अलग अलग मीटिंग का अलग अलग कोरम होता है। कभी ऐसे भी केसेस हैं जहां पर एक पर्सन की मौजूदगी को ही जो कोर्ट होता है, क्वासी जुडिशियल कंपनी लॉ में होता है, वो कोरम डिक्लेयर कर देता है। तो किस किस कंडीशन में क्या क्या कोरम होता है ये तो डियर हम कंपनी लॉ में पढ़ेंगे। कोरम टर्म बेसिकली वहाँ पे यूज होगा कि सपोज पर्टिकुलर मीटिंग के 4 मेंबर्स का कोरम है, तो 4 मेंबर्स का कोरम अगर मैं ये स्टेटमेंट बोल रही हूँ तो इसका मतलब ये हुआ कि मीटिंग के लिए कम से कम 4 मेंबर्स जो हैं प्रेजेंट होने चाहिए। तो इस टाइप की जो लैंग्वेज है वो कोरम के साथ जो है वो यूज होती है। नेक्स्ट आप टर्म देख रहे हैं कोटेशन। कोटेशन डियर आपको मालूम है कि किसी से आप कोई प्राइस पूछते हैं तो वो आपको प्राइस जो है प्रोवाइड करता है कि स्पेसिफिक वर्क या ये जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है वो आपको इस प्राइस पे अवेलेबल होगा। एक फर्म स्टेटमेंट आपको प्रोवाइड करता है कि आपको सामान या सर्विस की कॉस्ट क्या पड़ेगी, that is called quotation, right. इसके आगे आ रहा है कोट ड्रिवन ट्रेडिंग। तो डियर कोट ड्रिवन ट्रेडिंग की अगर मैं बात करूँ, शेयर मार्केट में जो ब्रोकर्स होते हैं वो इस टाइप की ट्रेडिंग जो है करते हैं। उसमें वो बाइंग और सेलिंग देखते हैं कि जो सिक्योरिटी का बाइंग एंड सेलिंग यानी बिड और आस्क प्राइस जो मार्केट मेकर्स हैं वो लोग क्या लगा रहे हैं और उस पर वो ट्रेडिंग करते हैं, तो उसको कोट ड्रिवन ट्रेडिंग बोलते हैं। मतलब जब वो देखेंगे कि प्राइस क्या है तो वो ट्रेडिंग करेंगे, राइट। फोर्थ आपका आ रहा है रिसेशन। रिसेशन डियर इकोनॉमी से रिलेटेड टर्म है, आप कह सकते हैं। जैसे आज की डेट में हम कह सकते हैं कि कोरोना का टाइम चल रहा है तो इकोनॉमी हमारी रिसेशन पे है, क्योंकि कहीं पे प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, फैक्ट्रीज बंद है, लॉकडाउन में जो प्रोडक्शन है चीज़ों का बंद है, जिसके कारण अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया है, राइट। तो ये जो है ये ऐसी इकोनॉमी की सिचुएशन जहाँ पर बिजनेस नहीं किया जा रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया है, वो टाइम रिसेशन का आता है। पूरे वर्ल्ड पे इस समय कोरोना का ऐसा इफेक्ट पड़ा है कि पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी नीचे की ओर डाउन गई है, तो इसको हम रिसेशन फेज बोलेंगे इकोनॉमी का, राइट।
नेक्स्ट हम देख रहे हैं रिकंसिलेशन। रिकंसिलेशन ये होता है अगर दो चीज़ों के डिफरेंस को हम रिकंसाइल करवा रहे हैं, रिकंसाइल करवा रहे हैं मतलब कि हम देख रहे हैं कि दोनों चीज़ों में डिफरेंस क्यों है, क्या कारण है। दो फिगर्स है हमारे पास, उसमें हम डिफरेंस मैच करा रहे हैं कि ये दोनों फिगर्स में अलग अलग डिफरेंस क्यों आ रहा है, तो इस वहाँ पे हम टर्म यूज़ करते हैं रिकंसिलेशन, कि जिसमें रिकंसिलेशन में हम एक्सप्लेनेशन देते हैं कि अगर दो फिगर्स हैं, दो अमाउंट है, तो उसमें डिफरेंस का कारण क्या है, तो ये चीज़ हम रिकंसिलेशन में बताते हैं। नेक्स्ट है रिकॉर्ड डेट। तो डियर अभी हमने ऊपर पढ़ा था, लास्ट वीडियोस में हमने देखा था कि जब कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करने जा रही होती है तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए वो अपनी बुक्स जो है क्लोज कर देती है। तो बुक्स क्लोज करने के टाइम तक, जिस डेट तक उनकी बुक्स में शेयर होल्डर्स की एंट्री रहती है कि किसके पास शेयर्स है क्या है, वो डेट आपकी रिकॉर्ड डेट कहलाती है। नेक्स्ट हमें रेमिटेंस। रेमिटेंस अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन किसी दूसरे पर्सन को मनी भेज रहा है तो वहाँ पे आप रेमिटेंस टर्म यूज़ करोगे। रेपो रेट, रेपो रेट बैंकिंग में आता है, आपको आइडिया है कि अगर किसी बैंक को आरबीआई से लोन लेना है, आरबीआई से लोन लेना है, बैंक की लिक्विडिटी कम है, यहाँ पे एसएलआर और सीएलआर का भी जिक्र आता है, तो उनको एक हर बैंक को अपनी एक लिक्विडिटी मेंटेन करनी होती है, एक रिजर्व अपने पास मेंटेन करना होता है। अगर उनके पास वो रिजर्व मेंटेन करने के लिए पैसा नहीं है तो वो आरबीआई से लोन लेते हैं। जिस रेट पर आरबीआई से लोन लेंगे उसी को रेपो रेट या रीपर्चेज रेट कहते हैं, राइट। तो लोन लेने के बदले बैंक जो है अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो है आरबीआई के पास गिरवी के तौर पे रखते हैं। तो ये लोन जो है ये शॉर्ट टर्म लोन रहता है। ऐसे ही आरबीआई जो है बैंकों से लोन ले सकता है ज़रूरत पड़ने पर, उस पर आरबीआई बैंकों को इंटरेस्ट जो है वो पे करता है, उसको रिजर्व रेपो रेट बोलते हैं। जिस रेट से आरबीआई अदर बैंक्स को इंटरेस्ट पे करता है, अगर आरबीआई और बैंकों से लोन लेता है तो उसको रिजर्व रेपो रेट कहते हैं। और अगर अदर बैंक्स आरबीआई से लोन लेते हैं तो जिस इंटरेस्ट रेट का वो पेमेंट करते हैं उसको हम रेपो रेट बोलते हैं। खैर इसके बारे में डिटेल में आपका करंट अफेयर्स और इकोनॉमिक्स वाला पेपर है तो वहाँ पे आप देखेंगे। नेक्स्ट आपका आ रहा है रिजर्व। तो डियर हर एक बिजनेस अपना कुछ पैसा जो है सारा जो प्रॉफिट और डिविडेंड के तौर पे नहीं बांट देता है, एक हिस्सा प्रॉफिट का रोक के रखता है जिसको हम रिजर्व कहते हैं। मैंने जब आपको ईपीएस बताया था, अर्निंग पर शेयर बताया था, तो मैंने वहाँ रिजर्व का जिक्र किया था और रिटेन्ड अर्निंग्स का भी जिक्र किया था कि जो भी पार्ट प्रॉफिट का कंपनी बांटती नहीं है, रोक कर रखती है, उसको हम रिटेन अर्निंग्स कहते हैं या वही आपके जनरल रिजर्व में जाता है।
राइट। नेक्स्ट है आपका रिजर्व प्राइस। रिजर्व प्राइस जो टर्म है ये ऑक्शन में आता है। ऑक्शन में जब बोली लगती है तो एक मिनिमम प्राइस डिसाइड कर दिया जाता है कि जो लोग बोली लगाएंगे वो इसी प्राइस के ऊपर बोली लगाएंगे, बिड लगाएंगे, राइट। तो वो जो मिनिमम प्राइस होता है उसी को हम रिजर्व प्राइस जो है बोलते हैं। रिटेल ट्रेड यानी कि खुदरा व्यवसाय। रिटेल ट्रेड जो लास्ट कंज्यूमर होता है, जैसे आप देखते हैं छोटी छोटी दुकानें देखते हैं जहाँ से हम सामान खरीदते हैं, या जो आपके शॉपिंग मॉल्स होते हैं, तो यहाँ से जो अल्टीमेट कंज्यूमर है, जो लास्ट कंज्यूमर है, हम जो फाइनल कंज्यूमर है, हम जिन दुकानों से सामान खरीदते हैं एक स्मॉल अमाउंट में अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग, हम बल्क में नहीं खरीदते हैं, तो वो जो दुकानदार हमें सामान बेच रहे हैं वो चीज़ आपका खुदरा व्यवसाय या रिटेल ट्रेड जो है कहलाता है। रिटेन अर्निंग्स अभी मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। नेक्स्ट आपका है रिट्रोस्पेक्टिव। रिट्रोस्पेक्टिव पीछे की बैक डेट से, जैसे कि अगर मैं आपको कोई चीज़ कह रही हूँ कि नहीं इस साल से ये इंटरेस्ट रेट अप्लाई नहीं होगा, ये इसका रिट्रोस्पेक्टिव जो इफेक्ट है वो 2015 से आएगा। यानी कि मैं आपको इंटरेस्ट रेट तो आज बता रही हूँ, लेकिन मैं कह रही हूँ कि वो इंटरेस्ट रेट का जो कैलकुलेशन होगा वो आपका 2015 से अप्लाई होगा। तो रिट्रोस्पेक्टिव वहाँ पे वर्ड हम यूज़ करते हैं। अगर बैक डेट से, अर्लियर डेट से किसी चीज़ का इफेक्ट जो है हमें अप्लाई करना होता है तो वो चीज़ हमारी रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट कहलाती है। या आप डेप्रिसिएशन का चैप्टर जब अकाउंट्स में पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये जो टर्म है आता है, उसके अलावा भी और कई जगह ये टर्म जो है यूज़ होता है। रिजर्व रेपो रेट आपको ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ, अगर आरबीआई बैंक से अदर बैंक से लोन लेता है तो आरबीआई जो इंटरेस्ट का रेट प्रोवाइड करता है उसको हम रिजर्व रेपो रेट जो है बोलते हैं। नेक्स्ट हम जो देख रहे हैं रिवॉल्विंग क्रेडिट। रिवॉल्विंग क्रेडिट ये होता है, रिवॉल्विंग क्रेडिट का सबसे बढ़िया एग्जांपल है आपके सामने क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड में डियर आपको पता है एक लिमिट होती है, जैसे कि सपोज आपके कार्ड की लिमिट 1 लाख रुपीस है, लेकिन आप हर मंथ जो है 1 लाख यूज़ नहीं करते हैं, जितना आपको ज़रूरत होती है उतना आप क्रेडिट कार्ड का अमाउंट यूज़ करते हैं, जो कि 1 लाख या कम होता है, उससे मैक्सिमम 1 लाख तक आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हैं अगर आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट 1 लाख है। तो जितना आप अमाउंट यूज़ करते हैं, अगर आपने उसका टाइमली पेमेंट नहीं किया होता है तो यूज्ड अमाउंट पे आपको इंटरेस्ट देना होता है। और आप अगर उसका पेमेंट कर देते हैं, क्रेडिट कार्ड का जो भी ड्यू है उसका पेमेंट कर देते हैं, नेक्स्ट टाइम आप फिर से क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप की जो क्रेडिट फैसिलिटी है वो आपका रिवॉल्विंग क्रेडिट जो है कहलाता है।
नेक्स्ट हम देख रहे हैं रिग्ड मार्केट। रिग्ड मार्केट, अभी हमने प्राइस रिगिंग की बात की थी। हमने प्राइस रिगिंग में बोला था कि प्राइस को मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है स्टॉक मार्केट में, शेयर मार्केट में। तो वो जो मैनिपुलेशन क्यों है, क्यों प्राइस रिगिंग करी जा रही है? रिगर्स के एडवांटेज के लिए। जो प्राइस रिगिंग कर रहा है वो अपने एडवांटेज के लिए मैनिपुलेशन कर रहा है। तो अगर ऐसा मैनिपुलेशन हो गया है शेयर मार्केट में शेयर प्राइस के रिगार्डिंग और बायर और सेलर अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो उसको रिग्ड मार्केट कहते हैं। रॉयल्टी, रॉयल्टी अभी हम पेटेंट की बात कर रहे थे। अब जैसे पेटेंट, सपोज मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि अभी कोरोना के टाइम पे कोई देश कोई दवा बना लेता है तो उसका पेटेंट ले लेगा। पेटेंट लेने के बाद अगर कोई दूसरी कंपनी उस दवा की मैन्युफैक्चरिंग करना चाहती है तो वो उस जिसका पेटेंट है उससे परमिशन लेगी और मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद जब भी वो दवा वो मार्केट में बेचेगी, जिस प्राइस पे बेचेगी उसका एक सर्टेन परसेंटेज जो है पेटेंट होल्डर को जाएगा। तो इस तरीके से अगर किसी की कोई पेटेंट प्रॉपर्टी है या और कोई प्रॉपर्टी है, अगर और कोई बंदा दूसरे बंदे की प्रॉपर्टी या पेटेंट या और किसी चीज़ का यूज़ कर रहा है तो जो पेमेंट वो उस ओनर ऑफ प्रॉपर्टी, जो भी प्रॉपर्टी का ओनर है उसको जो भी पेमेंट की जाती है उसको रॉयल्टी हम बोलते हैं, क्योंकि हम उसका सामान, उसका पेटेंट जो है वो यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट टर्म हम यहाँ पे देख रहे हैं रमगिंग। रमगिंग क्या होता है डियर कि जैसे जो कस्टम वाले होते हैं वो कभी कभी जिस शिप के सामान में जो कार्गो, मतलब शिप का सामान यानी कार्गो रखा है, उस पर अगर कोई ड्यूटी बनती है और उन्होंने पे नहीं किया है शिप वालों ने, तो ऐसे शिप को जब कस्टम ऑफिसर्स वाले सर्च करते हैं तो उस एक्ट को हम रमगिंग नाम से जानते हैं। I hope आपको इतना सब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम एस लेटर के टर्म्स जो हैं वो देखेंगे। Thank you.